नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुभाष कुमार, आप देख रहे हैं SK terrace and garden tips. आज के वीडियो एक कुछ ऐसा है कि अगर ये plant जो हम लगाए हैं इसे लगा लेते हैं तो इतनी फ्रूटिंग होगी, अब आपके छत पे काफ़ी छाँव भी गर्मियों में देगा ये, और बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाता है। इसको लगा लेते हैं तो आपको ये जैसे ही फ्रूटिंग करेगा, सिर्फ आपके खाने की बस की बात नहीं रहेगी, आपको पड़ोसियों को तो ज़रूर बांटना पड़ेगा, क्योंकि उतना जो है फ्रूटिंग कोई और पौधा नहीं देता है जितना ये हमारे vegetable plant भी है। और लेकिन होता है ये बड़ा सा जो है ट्री एकदम। तो इसे लगाना भी बहुत आसान है। इसे हमने कैसे लगाया था और कैसे ग्रो किया है कि बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और बिना साल गंवाए बहुत जल्द से जल्द ये जो है आपको फ्रूटिंग इसमें आने लगेगी। इसमें से दो वैरायटी होती हैं, वो दोनों वैरायटियों में से आप जो चाहें चूज़ कर सकते हैं। एक वैरायटी ये है कि जो साल भर में एक बार फ्रूटिंग करती है, और एक इसी की एक वैरायटी ऐसी है जो साल भर में तीन से चार बार फ्रूटिंग करती है। तो दोनों पौधे हमने लगा लिए हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। और वीडियो अच्छी लगे तो आप शेयर भी करें, और आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, क्योंकि आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं वीडियो लाता रहूँगा gardening से संबंधित। तो देखिए ये plant जो है, एक ये plant है, इसे लगाए हमें एक महीना हुआ और इसको हमने डाल से ही लगाया था। और डाल से लगाने के बाद देखिए इसको कैसे डाल से लगाना है और 100% सक्सेस कैसे होगा उसी बारे में बात करेंगे और दिखाते हैं कि देखिए एक महीने में इसका कितना अच्छा बेनिफिट इसको मिला है और ये बढ़ना शुरू हो गया है। अब इसमें जो है हमें खाद देने की रिक्वायरमेंट आ गई है। तो देखिए इसमें हमें यही खाद देना है, एक ये खाद है और एक ये। तो सबसे पहले ये दिखाते हैं, इसको लगाए एक दूसरा plant है। देखिए जैसे ये है, इतनी मोटी टहनी है ये, लेकिन इसे अगर लगा लेते हैं तो बहुत जल्दी फ्रूटिंग देगा। और ये बारहमासी plant है, साल भर में चार बार फ्रूटिंग करता है। देखिए ये लगाए एक हफ्ते हुआ, इसमें से जो है पनपना ये शुरू हो गया। देखिए कितनी आसानी से ये जो है पनप रहा है। तो इसे कैसे लगाना है अभी हम आपको बता देते हैं डिटेल में कि कैसे लगाएंगे कि 100% सक्सेस होगा। देखिए जहाँ जहाँ इसके गांठें हैं वहाँ वहाँ से ये एक हफ्ते में ही पनपना शुरू हो गया। देखिए यहाँ से भी ये रूट इसके जो है ब्रांच आना शुरू हो रहे हैं। तो जितनी यहाँ से यहाँ और यहाँ से देखिए यहाँ भी निकल आया है, अभी छुएंगे नहीं लेकिन टूट जाएगा। तो इसको देखिए यहाँ से भी आया है। तो जितनी इसके जोड़ हैं उस सब जगह से ये ब्रांच आना शुरू हो जा रहा है। तो दोस्तों ये बारहमासी जो है drumstick है, जिसे सहजन भी कहते हैं, ऐसे हमने लगाए एक हफ्ते ही हुए और इसमें से एक दो तीन चार लगभग आठ ब्रांच इसमें से जगह जगह से निकल रहे हैं।
तो इस तरह से इसे लगा सकते हैं और मात्र छः महीने में ही आपको ये जो पौधा भरपूर फ्रूटिंग देने लगता है। तो दोस्तों ये plant है सहजन। सहजन का कटिंग लगाना बहुत आसान होता है, बस थोड़ा सा सावधानी रखनी होती है ताकि 100 परसेंट सक्सेस हो जाए। तो इसे लगाने के लिए जो है देखिए ये बहुत आसानी तरीका है और हम इसे बता देते हैं कैसे लगाएंगे तो 100 परसेंट एक सक्सेस होगा और कोई भी इस प्रॉब्लम नहीं होगी, एक भी कटिंग आपका नहीं लगेगा। इतनी मोटाई की जो हमारे हाथ में आ जाए, कोई भी मदर plant जो है एक बार फ्रूटिंग के बाद इस plant की कटाई की जाती है। हर हाल में कटाई करने के बाद ये ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूटिंग करता है तो हर लोग इसकी कटाई करते हैं। तो कटाई करने के बाद कोई भी आप मोटी टहनी लाएं और उसको निचले हिस्से में बढ़िया से कट लगा के और एलोवेरा का जो है इतना सा लेके उसमें नीचे बांध दे टिश्यू पेपर से। और लगाते समय हमेशा इस तरह से देखिए इसकी मिट्टी जो है बिल्कुल नॉर्मल है, तो बिल्कुल नॉर्मल मिट्टी में लगाएं, कोई भी खाद इसमें ना डालें, सिर्फ नॉर्मल मिट्टी और थोड़ा सा आप जो इसमें नीम खली डाल सकते हैं। उसके बाद इसे मिट्टी में बस दबा दें, कोई भी आपका कम से कम 10 लीटर से 20 लीटर तक के बाल्टी हो या कोई भी गमला हो। और हमेशा सुनिश्चित करें इसका कि देखिए जो हम सपोर्ट लगाए हैं, ये सपोर्ट सिर्फ इसलिए लगाए हैं, इतनी मोटी डाल में भी सपोर्ट लगाए हैं, ये जड़ से जो है बिल्कुल ना हिले। अगर जड़ से हिलने से एक महीना तक इसे रोक लेते हैं, जो जड़ से ना हिले, तो ये नॉर्मल मिट्टी में इसके रूट आना शुरू हो जाते हैं। और उस समय जो है सिर्फ नॉर्मल मिट्टी और नीम खली ही डालना है और उसमें गाड़ देना है आपको सीधे। और इसके सिरे पे जो है, जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पे हमने कपड़ा रख के बांधना है, तो थोड़ा सा गोबर या बर्मी कंपोज मिट्टी मिला करके और उसके सिरे पे बांध दें और उस पर ही पानी देते रहें ताकि वहाँ पे हरा बना रहे। उसके बाद ये ग्रो होना शुरू हो जाता है, एक हफ्ते में ही टहनी आने शुरू हो जाती हैं। जब ये plant जो है आपका इतने बड़े बड़े इसमें टहनियाँ आ जाएँ बहुत सारी, तब इसमें हम सिर्फ बर्मी कंपोज और नीम खली का खाद ऐड करेंगे अभी। तो इस समय बहुत नीचे तक गुड़ाई ना करें, नीचे अभी रूट नए नए निकल रहे हैं इसके। देखिए यहाँ से शायद दिख रहा होगा आपको, यहाँ से देखिए ये थोड़ा थोड़ा रूट निकलना शुरू है। तो ज़्यादा खुदाई हमें नहीं करनी है, इसमें बर्मी कंपोज और नीम खली सीधे इस तरह से डाल दें और ऊपर ऊपर की मिट्टी थोड़ी थोड़ी खुदाई करके, ताकि ये मिट्टी में पूरी तरह से खाद हमारा मिल जाए। तो पौधे लगाने के एक महीने बाद ही ये प्रोसेस करना है। देखिए हमारा ये रूट टूट गया, अभी बहुत ही मासूम रूट है इसका, तो ज़्यादा खुदाई नहीं करनी है, सिर्फ ऊपर ऊपर ही आपका खाद पौधे में मिल जाए इतना ही गुड़ाई करके और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और जब भी plant इसका लगाएं तो इस समय गर्मियां बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इन गर्मियों में ही ये ग्रो होता है। जाड़े के समय लगाएंगे तो कम ग्रो होने की संभावना होती है, गर्मियों में बहुत तेज़ी से ग्रो होता है। तो वह इस तरह से सपोर्ट देने के बाद अपने plant जब भी नया लगाएं उसमें जो है बस हिलना डुलना बंद कर दें या छाँव में रख दें कि कम से कम धूप रहे, लेकिन हवा आती रहे तो ये ग्रो हो जाता है दोस्तों। तो देखिए बस इतना ही खाद देनी है, उसके बाद इसमें दे देंगे पानी। और पानी भी हमेशा ज़्यादा नहीं देनी है, क्योंकि ज़्यादा पानी से नए नए रूट हैं वो टूट जाते हैं। बस इतना ही करना है दोस्तों। इसके बाद ये देखेंगे कि जो हमारी टहनियाँ हैं बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेंगी और अगले छः महीने में ही ये आपको फ्रूटिंग के लिए तैयार हो जाएगा। और ये जब बड़ा होगा तो आपके छत पे बहुत सारा छाँव भी देगा, जो गर्मियों में बहुत फ़ायदेमंद होगी। तो इस तरह से ये लगा सकते हैं दोस्तों। और आगे की वीडियो मैं नेक्स्ट पार्ट में दूंगा कि ये इस खाद देने के बाद कितना फ्रूटिंग हुआ, और इसको भी दिखाएंगे कि इसकी टहनियाँ जो है अभी एक हफ्ते हुई लगाए इसे बाल्टी में, तो एक हफ्ते में ही ये बहुत तेज़ी से टहनियाँ निकलने लगी। आठ टहनियाँ इसमें निकल रही हैं। तो कितनी बड़ी हुई एक हफ्ते बाद, इसमें हम एक हफ्ते बाद का आपको रिजल्ट दिखाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। अभी तक हमारे चैनल पे नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह से अपने जो है गमले में भी drumstick बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।